हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका एक और नए फ्रेश एपिसोड में। बात करने वाले हैं आज तीन ऐसी Upcoming SUVs के बारे में जिसका आपको लेके काफी एक्साइटमेंट ज्यादा हो सकती है। पता है क्यों? Because ये बजट फ्रेंडली SUVs हैं और ये ऐसी SUVs हैं जिनके लुक्स, जिनके इंजन्स आर जस्ट अमेजिंग। बात करते हैं सबसे पहली गाड़ी की, the Kia Sonet facelift. इसके ऊपर डिटेल वीडियो भी बनाई है, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, चेकआउट करना ना भूलें। Kia Sonet में हम स्पेसिफिकली बात करें तो ये गाड़ी जो है वो एक महीने से दो महीने के बीच में है, लॉन्च हो जाएगी दिसंबर जनवरी के बीच में। इसमें काफ़ी ज़्यादा नए फीचर्स आ रहे हैं, जैसे कि नया एडैस आएगा कैमरा बेस्ड, जो कि वेन्यू जैसा ही रहेगा। अडेप्टिव क्रूज कंट्रोल के अलावा लेवल वन वाले सारे फीचर्स आपको मिलेंगे, चाहे वो lane departure warning, lane keep assist, forward collision avoid assistance यानी कि जो ऑटोमेटिकली ब्रेक लगा देता है, कार हो, पेडेस्ट्रियन हो या साइकिल हो उस पर भी, तो और driver attention warning, high beam alert, ये सब आपको एडैस लेवल वन में फीचर्स मिलते हैं। वेन्यू वाला ही चार्ट यहाँ पर लगा देता हूँ, आपको पता लग जाएगा। बस अडेप्टिव क्रूज कंट्रोल नहीं होगा, उससे फिर वो गाड़ी लेवल टू हो जाती है। Anyways, moving on to the more features, यानी कि Kia Sonet में जो और फीचर्स आएंगे, 360 डिग्री कैमरा आने वाला है कि हमारी इस नई Kia Sonet में, और वो अब चाहिए भी because almost her segment में ये 360 डिग्री कैमरा तो कॉमन हो गए, हैचबैक्स में भी आने लग गए, तो SUV में आना तो बनता ही है। साथ में आपको नया कंप्लीट नया इंटीरियर है वो मिलेगा, जो कि वैसे तो ऑल ब्लैक ही है बट बेज का नया कॉम्बिनेशन दिया गया है और कुछ छोटी छोटी जगह ट्वीक्स आपको देखने को मिल जाएंगे। फुल्ली डिजिटल क्लस्टर यहाँ पर अब ऑफर किया जा सकता है। हेड्स अप डिस्प्ले हम एक्सपेक्ट करके चल रहे हैं, because ये जो वीडियो देख रहे हो इंटीरियर की, ये मिडल वेरिएंट की, because इसमें 360 डिग्री कैमरा नहीं है, और भी वेरिएंट्स की हमें स्पाइड इमेजेस वगैरह आई हैं तो वहाँ पर आ, हमें एडैस और 360 कैमरा दिखे हैं, इसलिए बता रहा हूँ कि वो फीचर्स तो हैं। साथ में आपको मिल जाते हैं हेड्स अप डिस्प्ले 8 इंचेस का, हम एक्सपेक्ट करके चल रहे हैं। टर्न बाय टर्न नेविगेशन भी होगी, वार्निंग्स वहाँ पर सारी आएंगी। और फीचर्स की स्पेसिफिकली बात करें तो मेजर मेजर फीचर्स तो ये हैं हमारी नई Kia Sonet में। इंजन वाइज किसी भी तरह का कोई चेंज नहीं किया जाएगा, वही 1.2 लीटर का नेचुरल एस्पिरेटेड पेट्रोल, 1 लीटर का टर्बो पेट्रोल, बहुत अच्छा इंजन, और उससे भी अच्छा इंजन 1.5 लीटर का डीजल टर्बो CRDI engine जो है वो आपको ऑफर किया जाएगा। तो ये सारी चीज़ें इस गाड़ी को और भी ज़्यादा फीचरिश बना देंगे। स्टाइलिश ही तो पहले से थी ही, और नए एलईडी हेडलैम्प, 16 इंचेस के नए अलॉय व्हील्स और किया सेल्टोस जैसे कनेक्टेड टेल लैम्प्स जो हैं वो भी इस गाड़ी के लुक को और ज़्यादा एनहेंस करेंगे। तो definitely this could be the most attractive car of this segment. Anyways, Sonet attractive है तो ऐसा तो नहीं कि महिंद्रा पीछे रह जाए। तो Mahindra XUV300 का facelift हम कब से इंतजार कर रहे हैं और नई वाली XUV300 is ready, बस लॉन्च होने वाली है। वो एक लॉन्च टाइमलाइन कंपनी प्लान कर रही है जो कि 26 जनवरी हो सकता है। जिस तरह कंपनी अपने लॉन्चेस जो है वो 26 जनवरी, 15 अगस्त, 2 अक्टूबर इस तरीके से रखती हैं, उस हिसाब से वी आर एक्सपेक्टिंग कि 26 जनवरी को इस व्हीकल को अनवील या लॉन्च एटलीस्ट कर दिया जाएगा, जहाँ पर नई XUV300 के इंटीरियर को कंप्लीटली चेंज किया जाएगा और इस सेगमेंट की ये पहली गाड़ी होगी जिसमें आपको पैनोरामिक सनरूफ ऑफर की जाएगी। तो ये डेफिनेटली एक बहुत बड़ा प्लस पॉइंट होने वाला है जिन लोगों को सनरूफ अच्छी लगती है। एडास फीचर्स भी आपको ऑफर किए जाएंगे इस व्हीकल के साथ। और हाँ, इस गाड़ी के साथ ना एक कंप्लेंट थी, 6 स्पीड AMT transmission जो आती थी, अब उसे डिलीट करके नहीं ऐड करेंगे द टॉर्क कन्वर्टर. प्राइस थोड़ा सा बढ़ जाएगा बट एटलीस्ट जिन्होंने ऑटोमेटिक लेनी है उनके लिए सपना पूरा हो जाएगा। एक अच्छी SUV, XUV जिसमें आपको एक, एक बढ़िया ऑटोमेटिक गियरबॉक्स ऑफर किया जाता है। तीन इंजन ऑप्शन हो गए, 1.2 लीटर का पहले वाला पेट्रोल इंजन जो कि 108 bhp की पावर जनरेट करता है, नया टर्बो GDI यानी कि गैसोलीन डायरेक्ट इंजेक्शन वाला इंजन 128 bhp वाला कमाल का इंजन है, वो तो मिलेगा ही पेट्रोल वाला। और तीसरा आता है 115 bhp 300 न्यूटन मीटर टॉर्क वाला आपको टर्बो डीजल यूनिट, वो काफ़ी अच्छा इंजन है बट वो वही है कि पेट्रोल डीजल की लड़ाई में बेचारा पेट्रोल वाला फिर भी जीत जाता है। डीजल में माइलेज जरूर ज़्यादा आती है बट वो 10-15 लाइफ जो है साल की ना वो दिक्कत करती है, और रीसेल भी। एनीवेज, नए एलईडी हेडलैम्प्स, नए DRLs, काफ़ी हद तक XUV 700 का मिनी वर्जन होगा, उसी तरीके की इसके बाई फंक्शनल LED DRLs भी आने वाले हैं। हम स्पाइड इमेज में बहुत अच्छे तरीके से देख भी पा रहे हैं। रियर में बहुत ज़्यादा चेंज नहीं होगा बट यस चेंज होगा, नए अलॉय व्हील्स डेफिनेटली होंगे। इंटीरियर है जो सबसे ज़्यादा एडवांस कर देगा, अभी क्या आउटडेटेड इंटीरियर लगता है उसका, तो फ्लोटिंग टच स्क्रीन चाहिए यहाँ पर, एसी के कंट्रोल, सेंटर कंसोल बढ़िया होना चाहिए और साथ में डिजिटल क्लस्टर काफ़ी हद तक आपको इसमें ऑफर किया जाएगा। तो XUV300 feature rich तो होने वाली है मेरे दोस्त, मैं काफ़ी एक्साइटेड हूँ। लॉन्च की बात करें तो अगेन 26 जनवरी तक का इंतजार थोड़ा सा कर लीजिए। Last but not the least is the Toyota Taisor. Maruti Suzuki Fronx अच्छी लगी आपको तो Toyota Taisor भी अच्छी लगी क्योंकि वही गाड़ी है। <laughs> टोयोटा का लोगो, नई ग्रिल टोयोटा वाली, कुछ डिज़ाइन बिट्स, एक कलर एडिशनल हो सकता है, इंटीरियर में थोड़े बहुत चेंजेस करके Toyota Taisor को लॉन्च कर दिया जाएगा। हालांकि जब टोयोटा से बात हुई थी एक बार तो वो कह रहे थे कि टेजर और फ्रॉन्क्स में काफ़ी डिफरेंस होगा। It is not going to be a Baleno और Glanza, it is not going to be Ertiga और Rumion, it is going to be Grand Vitara and Hyryder. यानी कि काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस हमें देखने को मिलता है ग्रैंड विटारा और हाई राइडर में, वैसे ही टोयोटा की टेजर में भी देखने को होगा, बिकॉज ये बड़े इस सेगमेंट की गाड़ी है जिसकी डिमांड सबसे ज़्यादा रहती है और सबसे ज़्यादा सेल्स भी रहती हैं और सबसे ज़्यादा अफोर्डेबल भी रहता है, ईजी टू बाय हो जाता है फिर भी ये वाला सेगमेंट, इससे ऊपर थोड़ा सा एक्सपेंसिव हो जाता है। Anyways, four sub four metre compact SUV होगी। ऑफकोर्स यहाँ पर आपको मिल जाती है टोयोटा की सिग्नेचर ग्रिल मिलेगी, न्यू बम्पर होगा, यूनिक लाइटिंग फीचर्स होंगे कंपनी की तरफ से, और कैबिन के अंदर भी हम यही एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि नई कलर स्कीम होगी, पहले वाली नहीं होगी, जैसे अगेन हाई राइडर और ग्रैंड विटारा में हम डिफरेंस देखते हैं। इंजन वाइज हालांकि कोई चेंज नहीं होगा, 1 लीटर का बूस्टर जेट इंजन 100 bhp वाला ही मिलेगा और 88 bhp वाला 1.2 लीटर का नेचुरल एस्पिरेटेड इंजन ऑफर किया जाएगा। AMT तो होगा ही, CVT ट्रांसमिशन ना देखते, ऑटोमेटिक का थोड़ा सा रुक जा, थोड़ा रुको, अभी कंफर्म करेंगे हम क्या आता है, और मेरे हिसाब से चेंज कोई होगा नहीं, तो जो ट्रांसमिशन इंजन है वैसे ही रहने वाले हैं। हाँ, सीएनजी ऑप्शन भी ऑफर की जाएगी, वो चीज़ मुझे अच्छी लगी कि जैसे फ्रॉन्क्स में आपको सीएनजी मिलती है वैसे ही टेजर में भी 76 bhp जनरेट करके एक सीएनजी ऑप्शन आपको ऑफर की जाने वाली है। टेजर की लॉन्च की बात करें, सितंबर में वैसे उसे हो जाना चाहिए था, बट अब कभी भी हो सकती है। सो टोयोटा की आदत है गाड़ी लॉन्च ना थोड़े साइलेंटली करते हैं, ऐसे नहीं कि पहले एक दो महीने ढिंडोरा पीटेंगे, इवेंट्स रखेंगे, टीजर्स लॉन्च करेंगे। नहीं, आज टीजर, कल लॉन्च, परसों डिलीवरी, <laughs> ऐसे ही शुरू करते हैं। तो Toyota Taisor के साथ कुछ इस तरीके का सीन रहने वाला है। वी आर एक्सपेक्टिंग टेजर जल्दी आ जाएगी। व्हाट डू यू थिंक, आप इन तीनों में से सबसे ज़्यादा किस गाड़ी को लेके एक्साइटेड हो, नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं। हाँ, इसके अलावा कोई और सेगमेंट देखना चाहते हो, सीएनजी कार्स का, ऑटोमेटिक कार्स का, इससे बड़ी गाड़ी का, यानी कि जैसे नई क्रेटा आने वाली है और भी बहुत कुछ आ रहा है, तो कोई बात नहीं, सब आता रहेगा, हम आपके लिए वीडियोस अपलोड करते रहेंगे। These were the latest sub compact SUVs जो कि आपको जल्दी मिलने वाली हैं, सब 4 मीटर कॉम्पैक्ट SUVs। और ईवीज़ की यहाँ पर हम अभी बात नहीं करेंगे बिकॉज अभी आई थिंक चल रहा है, पेट्रोल डीजल का दौर अभी चल रहा है, ईवी वाला टाइम जो है ना ज़्यादा ईवी ईवी वाला वो थोड़ा रुक के अभी आएगा। Anyways this were these were the vehicles. आपको इसके लिए एक्साइटेड है नीचे कमेंट करके जरूर बताएं। हैप्पी हैप्पी दिवाली आप सबको। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। Until then drive safe, take care, love you guys, bye bye.